नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, बहुत से लोगों के द्वारा यह पूछा जा रहा है कि खेत शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो आज हम इस वीडियो में खेत शब्द के अर्थ या मतलब के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया अपने प्यारे से हाथ से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, खेत शब्द का अर्थ या मतलब जो होता है उसे कुछ इस तरह से समझाया जा सकता है। दोस्तों, आज संसार के जिस भी कोने में मनुष्य रहता हो उसे खाने के लिए अन्न की जरूरत पड़ती है और यह अन्न और कहीं से नहीं बल्कि खेतों से पैदा होता है। यानी खेत का अर्थ होता है फसल उत्पन्न करने हेतु जमीन एवं क्षेत्र। इसे दूसरे शब्दों में कुछ इस तरह से समझाया जा सकता है कि वह क्षेत्र जो भूमि का उपजाऊ क्षेत्र में शामिल होता है और उस क्षेत्र में भोजन के लिए जरूरत की फसलों का उत्पादन ही प्रथम लक्ष्य होता है, उस भूमि को खेत कहा जाता है। दोस्तों, खेत शब्द के अर्थ को कुछ इस तरह से समझाएंगे। फसल उत्पन्न करने हेतु जमीन एवं क्षेत्र, भोजन के उपयोग की फसल का उत्पादन क्षेत्र, वह क्षेत्र जिसे भूमि के रूप में कृषि में काम में लिया जाता है खेत कहलाता है। अन्न पैदा करने वाली भूमि भी खेत होती है। तो इस तरह से दोस्तों खेत शब्द का अर्थ होता है। इसके अलावा दोस्तों खेत शब्द के वाक्य में प्रयोग भी कर लेते हैं जो कुछ इस तरह से हैं। नंबर वन, रामू बहुत ही गरीब है मगर वह मेहनती भी बहुत अधिक होने के कारण से बहुत ही अधिक मात्रा में अपने खेत से अन्न पैदा करता है। नंबर टू, अरे भाई श्याम, तुम्हें मालूम है क्या कि गांव में सबसे अधिक अन्न महेश के खेत में हुआ है। नंबर थ्री, राजा ने इस बार पूरे राज्य के लोगों को खेत में फसल बोने के लिए अन्न दिया। तो इस तरह से दोस्तों खेत शब्द का अर्थ या मतलब होता है। अगर दोस्तों वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा तो अपने प्यारे से हाथ से चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा देना। अंत में कमेंट में बताना कि आप किस शब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं, हम उस पर एक अलग से और अच्छा सा वीडियो बनाएंगे।